खट्टा तो क्यूं? साथियों, आपको खाने का कौनसा स्वात सबसे अधिक पसंद है? मीठा, कड़वा या खट्टा? हम्, खट्टे के तो नाम से ही मुँ में पानी आने लगा. सही कहा ना? क्या आप जानते हैं, खाने की चीजों का स्वात खट्टा क्यूं होता है? आईए इस गीत के माध्यम से जाने कि खट्टे स्वात वाली चीजों में कौनसा पदार्थ होता है? जो उन्हें खट्टा स्वात देता है. कौन है ये? कौन है ये? कर देता जो खट्टा मूँ कर देता जो खट्टा मूँ क्या है इसमें? कर देता जो खट्टा मूँ कुछ तो है कुछ तो है कर देता जो खट्टा मूँ कैसे पता है कैसे पता है ये खट्टा करने वाला पदार्थ है कुछ तो है कुछ तो है कर देता जो खट्टा मूँ कर देता जो खट्टा मूँ तभी तो करता लिट मसनार पता है क्या पता है क्या हमारे अंदर भी रहता ये अधिक हो जाता अधिक हो जाता करता हमें परिशान ये मिल्क ओफ मेगनीशिया पीकर मिलता चैन हमें मिलता चैन हमें पता चल गया पता चल गया अमले इसे कहते हैं हम साथियो आपने सुना कि नीबू का खटापन उसमें अमल की उपस्थिती से होता है खट्टे स्वाद वाले खाद्य पदार्थ तो और भी बहुत है जरा सोचिए जी हाँ इमली आम आवला टमाटर और भी बहुत कुछ तो इससे क्या हम यह समझें कि हम सभी पदार्थों में आमल की उपस्थिती उन्हें चख कर पता लगा सकते हैं नहीं नहीं बिल्कुल नहीं याद रखिए किसी भी अग्याद पदार्थ को कभी न चखे वो आपके लिए हानिका रख हो सकते हैं इस गीत में आपने लिटमस नामक सूचक के विशय में सुना इसके द्वारा हम अमल की उपस्थिती का पता लगा सकते हैं और हाँ साथियो अब आपके लिए कुछ करने को किनहीं दस ऐसे पदार्थों की सूची तयार कीजिए और पता लगाईए कि उनमें कौन सा अमल है जो उन्हें खटा बनाता है और हाँ आपने जो संबंधित जानकारी इकठी की उसे अपने साथियों को बताना ना भूलें खटा तो क्यों? अभी आप सुन रहे थे ये गीत विशय संयोजन एवं वाचन डॉक्टर रुची वर्मा आलेक डॉक्टर अंजिनी कॉल संगीत हर्भजन सिंह गायन स्वर अनुजा विसारिया विनीत और बच्चे भन्यंकन बटी लैंग लिंग्डो निर्मान सहयोग मयंक थापलियाल निर्देशन एवं निर्मान वंदना अरिमर्दन यह कारेक्रम CIET NCERT नई दिल्ली द्वारा प्रस्तूत किया गया